Hello friends, welcome to my channel. आज हम छत्तीस साइज़ की कटोरी ब्लाउज की कटिंग करेंगे। तो हमारे ब्लाउज का कपड़ा है और ये मैंने एक मीटर अस्तर लिया है। तो देखिए, पहले हम अस्तर पर ड्राइंग करेंगे। तो अस्तर को इस तरीके से बिछा लेना है। अब वन साइड से हमें बैक पार्ट की ड्राइंग करनी है। तो पहले हम ब्लाउज की लंबाई लेंगे चौदह, इसमें एक इंच मिलाएंगे पंद्रह, पंद्रह इंच पर हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे। अब देखिए, यहाँ से लेंगे हम शोल्डर। शोल्डर है हमारा छः इंच, आर्मोल है हमारा छः इंच, चेस्ट है हमारा छत्तीस, का चौथा भाग होता है नौ, कमर हमारी बत्तीस है, उसका चौथा भाग होता है आठ और एक इंच हम टक्स का लेंगे। अब इन दोनों निशानों को स्केल से इस तरीके से मिला लेंगे। अब देखिए, मार्जिन लेंगे। मार्जिन में यहाँ से डेढ़ इंच ले रही हूँ, आप चाहे तो दो इंच भी ले सकते हैं। अब इन दोनों को भी हम इस तरीके से मिला लेंगे। अब देखिए, यहाँ से हमें डेढ़ इंच पे निशान लगाना है और आर्मोल का शेप देना है इस तरीके से। ये हमारी बैक पार्ट की ड्राइंग हो गई है। इसे कट कर लेते हैं। अगर आपको ब्लाउज से माप लेना सीखना है तो इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वीडियो को देखकर आप ब्लाउज से माप लेना सीख सकते हैं। फ्रंट पार्ट को हम पेपर पे कटिंग करेंगे तो बैक पार्ट रखकर हमें फ्रंट पेपर पर सेम ड्रॉ कर लेना है। ये देखिए, मैंने सेम ड्रॉ कर लिया है। आर्मोल को हम आधा इंच नीचे की तरफ डाउन कर लेंगे इस तरीके से। अब देखिए, हम गले की चौड़ाई लेंगे ढाई इंच और गले की लंबाई लेंगे छः इंच। इस तरीके से एक बॉक्स बना लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें बॉक्स बना लेना है और उसमें गले का शेप दे देना है। अब इसे हमें कट कर लेती हूँ। ये देखिए, मैंने कट कर लिया है। अब बेल्ट का निशान लगाएंगे ढाई इंच पर, सीधी लकीर ड्रॉ कर लेंगे। अभी यहाँ से पौना इंच का मार्जिन लेकर हमें बेल्ट का शेप देना है इस तरीके से।
वीडियो में देख रहे हो, इस तरीके से शेप देना है। अब हमारी छः इंच की कटोरी है, छः इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से हम पौने पाँच इंच पे निशान लगाएंगे और ये हमारा सेकंड राउंड है, यहाँ से हम तीन इंच पे निशान लगाएंगे, ठीक है। और यहाँ से भी हम छः इंच पे निशान लगाएंगे और स्केल से इसको सीधा ड्रॉ कर लेंगे। देखिए इस तरीके से, और इसको हम कटोरी का शेप देंगे। देखिए इस तरीके से हमें कटोरी का शेप देना है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और वीडियो को पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए, हमने सारे पार्ट्स कटिंग कर लिए हैं। अब हम कटोरी को दूसरे पेपर पे कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें पेपर लेना है, उस पर कटोरी को इस तरीके से रखना है और सेम ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से सेम ड्रॉ करना है हमें।
देखिए सेम ड्रॉ कर लिया है। अब हमें क्या करना है कि इधर से हमें डेढ़ इंच पे निशान लगाना है इस तरीके से, और यहाँ से भी हमें डेढ़ इंच पे निशान लगाना है। अब हमें इसका हाफ करना है और बी सेंटर में निशान लगाना है। ये देखिए इस तरीके से यहाँ से हमें डेढ़ इंच सीधी लकीर करनी है और उसको इस तरीके से मिला देंगे। ये देखिए इस तरीके से मिलाना है। अब हम यहाँ से आधा इंच मार्जिन छोड़ेंगे और उसको इस तरीके से मिला देंगे और ऊपर से भी हमें आधा इंच मार्जिन लेना है। देखिए इस तरीके से, और कटोरी का शेप देना है। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से आप किसी भी साइज़ की कटोरी को कटिंग कर सकते हो, एकदम आसान तरीका है ये। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये हमारी कटोरी बन चुकी है। ये देखिए हमारी कटोरी बन गई। अब तीरा को हम दूसरे साइज़ पेपर पर कटिंग करेंगे तो नीचे से हमें पौना इंच से मार्जिन लेना है और इस स्केल से इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे और इसके ऊपर इसे रख कर सेम ड्रॉ कर लेंगे, क्योंकि हमारा आधा इंच और आधा इंच नीचे सिलाई में जाएगा, ऊपर जाएगा, इसलिए हमें इस तरीके से बेल्ट को भी अलग से कटिंग कर लेंगे। ये देखिए हमारे सारा पेपर पे कटिंग हो चुका है। ये देखिए हमने सारे पार्ट्स कटिंग कर लिए हैं। इस सबको हम कपड़े पर अस्तर पर ड्रॉ कर लेंगे। और
ये देखिए मैंने सारे पार्ट इस तरीके से ड्रॉ कर लिए हैं, आप देख सकते हैं वीडियो में। अब हम सारे पार्ट्स को कट कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से सारे पार्ट्स हमें कट कर लेने हैं। अब देखिए स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो ये हमारा बचा हुआ कपड़ा है उसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद स्लीव्स की चौड़ाई है वो हमें आठ इंच रखनी है। ये देखिए स्लीव्स की चौड़ाई आठ इंच और स्लीव्स की लंबाई है साढ़े सात इंच। अब उसे सीधी लकीर कर लेते हैं हम। अब इसे कट कर लेते हैं। अब देखिए ओपन साइड से हमें यहाँ साढ़े तीन इंच पर निशान लगाना है, डेढ़ इंच सीधी लकीर करनी है मार्जिन की और इस तरीके से शेप देना है स्लीव्स का। आपकी बाजू की जो भी फिटिंग हो उसमें डेढ़ इंच मार्जिन का प्लस करके निशान लगा लेना है और उस निशान को हम इस तरीके से मिला लेंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। बीच सेंटर में हम छोटा सा कट लगा लेंगे यहाँ पर। अब स्लीव्स को ओपन करना है, एक इंच का मार्जिन छोड़कर हमें फिर से फोल्ड करना है और दूसरा स्लीव्स का शेप दे देना है यहाँ से और इसे हम कट कर लेंगे। ये हमारे फ्रंट का शेप है। तो ये देखिए हमारी स्लीव्स कितनी अच्छे से कट चुकी है, आप देख सकते हैं। सारे पार्ट्स हमारे कट चुके हैं। सारे पार्ट्स को हमें ब्लाउज के कपड़े पर रखकर कटिंग कर लेना है और सिलाई करके अटैच कर लेना है।
तो ये देखिए मैंने इस तरीके से सारे पार्ट्स कट करके सिलाई करके अस्तर के साथ में अटैच कर लिए हैं। अब हम टक्स लगाएंगे कटोरी में, इस तरीके से फोल्ड करनी है। फोल्ड करने के बाद जो हमने डेढ़ इंच लिया था वो डेढ़ इंच पे यहाँ से हमें निशान लगाना है और इसकी लंबाई हमें तीन इंच रखनी है इस तरीके से और सीधी लकीर कर लेनी है। इस पर हमें डबल सिलाई करनी है। ये देखिए, ये देखिए हमारी कितनी परफेक्ट कटोरी का आई है, आप देख सकते हैं। अब इसके साइड के पार्ट को अटैच करेंगे तो इसे इस तरीके से रखेंगे और आधा इंच का मार्जिन लेकर हमें सिलाई करनी है। ये देखिए इस तरीके से हमें सिलाई करते जाना है। इस पर हमें डबल सिलाई करना है। ये देखिए कितनी परफेक्ट अटैच हुआ है हमारा। अब हम बेल्ट को अटैच करेंगे तो ये इसकी बेल्ट है, इसे इस तरीके से रखेंगे और आधे इंच का मार्जिन लेकर सीधी सिलाई करेंगे। अब इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद बेल्ट की किनारी पर हम फिनिशिंग की सिलाई कर लेंगे। इसी तरीके से हमें दूसरा पार्ट भी तैयार कर लेना है। तो ये देखिए दूसरा पार्ट भी मैंने इसी तरीके से तैयार कर लिया है। अब हम हुकाई की पट्टी लगाएंगे। तो पहले आई की पट्टी लगाएंगे, तीन इंच की पट्टी लेंगे, उसे नीचे की तरफ से रखकर आधा इंच का मार्जिन लेकर सीधी सिलाई करेंगे। अब देखिए हुक की पट्टी लगाएंगे तो डेढ़ इंच की पट्टी लेंगे, इसे ऊपर की तरफ से रखेंगे, आधा इंच का मार्जिन लेकर सीधी सिलाई करेंगे। अब इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद इसकी किनारी पर सिलाई करेंगे। अब देखिए आई वाली पट्टी को हमें जहाँ तक सिलाई करी थी वहाँ तक ही सिर्फ फोल्ड करना है। इस तरीके से आप वीडियो में देख सकते हैं और उसकी किनारी पर सीधी सिलाई कर लेंगे। हुक वाली पट्टी को हम पूरा अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और किनारी पे सीधी सिलाई कर लेंगे। अब देखिए हम कमर पट्टी लगाएंगे तो एक्स्ट्रा पट्टी को देखिए यहाँ से कट कर लेते हैं। अब कमर पट्टी लगाएंगे, डेढ़ इंच की पट्टी लेंगे, उसे ऊपर की तरफ से रखकर आधा इंच का मार्जिन लेकर सीधी सिलाई करेंगे। जिस तरीके से हुक की पट्टी लगाई थी उसी तरीके से दोनों पार्ट्स में हम कमर पट्टी लगा लेंगे। अब देखिए हम गले पे पट्टी लगाएंगे तो इस तरीके से और भी पट्टी लेनी है, इसे डबल फोल्ड करना है और गले पर रखना है और एक पैर की सिलाई करनी है। अगर आपको पाइपिंग नहीं आती तो इस तरीके से आप गले पर पट्टी लगा सकते हैं, इससे भी गले पे फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आती है। तो इस तरीके से रखते जाना है और पट्टी हमेशा और भी कटिंग करनी है हमें। अब देखिए इस पट्टी को हम पूरा अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे इस तरीके से और किनारी पर सिलाई कर लेंगे। और अगर आपको पाइपिंग बनाना सीखना है तो इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस वीडियो को देखकर आप पाइपिंग बनाना भी सीख सकते हैं।
तो देखिए इस तरीके से हमें सिलाई कर लेनी है। ये देखिए हमारे फिनिश कितनी फिनिशिंग से गला तैयार हुआ है। इसी तरीके से दूसरा गला भी मैंने बना लिया है। तो हमारा फ्रंट पार्ट तैयार हो गया है। तो ये देखिए कितनी फिनिशिंग से फ्रंट पार्ट तैयार हुआ है हमारा। अब हम बैक पार्ट तैयार करेंगे। तो ये देखिए पहले हम गले की चौड़ाई ले लेंगे ढाई इंच। गले की लंबाई है आठ इंच, आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं छोटा बड़ा गला। और उसमें राउंड शेप दे देंगे, आप चाहे तो कोई design भी बना सकते हैं। अब इसे इसके ऊपर इस तरीके से पलट लेंगे, हल्के हाथों से दबाएंगे जिससे निशान दूसरे साइड छप जाए। अब इस निशान को हम डार्क कर लेते हैं। ब्लाउज के कपड़े को हमें सीधा रखना है, उसके ऊपर अस्तर को रखना है और पहले नीचे की तरफ से आधा इंच का मार्जिन लेकर हमें सीधी सिलाई करनी है। ये देखिए इस तरीके से सिलाई करना है हमें नीचे की तरफ से। अब देखिए हमने जो गले का शेप बनाया है उस शेप को पहले कपड़े को अच्छे से सेट कर लेंगे हम, इस तरीके से पिन लगा लेंगे और जो शेप बनाया है गले का उसे हम पर उसी के ऊपर हमें सिलाई करनी है। सिलाई की थोड़ी दूरी से हमें गले को कट करना है। अब गले में हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे जिससे हमारे गले पर झोल ना आए। अब इसे पलट लेते हैं। पलटने के बाद गले की किनारी पर सिलाई कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब नीचे की तरफ भी हम किनारी पर सीधी सिलाई कर लेंगे। अब अस्तर को सिलाई करके हमें अटैच कर लेना है। ये देखिए हमारा बैक पार्ट तैयार हो चुका है गला। अब हम टक्स का निशान लगाएंगे। इस तरीके से फोल्ड करना है। यहाँ से हमें चार इंच पे निशान लगाना है। इसकी लंबाई साढ़े चार रखनी है। सेम दूसरे साइड भी हमें चार इंच पे निशान लगाना है। इसकी लंबाई साढ़े चार इंच रखनी है। अब आधा इंच का मार्जिन लेकर हमें तिरछे में टक्स लेना है। तो ये देखिए मैंने दोनों टक्स ले लिए। हमारा बैक पार्ट पूरा तैयार हो चुका है। अब हम शोल्डर अटैच करेंगे तो दोनों पार्ट को इसके ऊपर इस तरीके से रख लेना है और आधा इंच का मार्जिन लेकर हमें सीधी सिलाई करनी है। ये देखिए हमारे दोनों शोल्डर जॉइंट हो गए। अब इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद शोल्डर, शोल्डर के ऊपर भी एक फिनिशिंग की हम सिलाई कर लेंगे।
ये देखिए इस तरीके से हमारे दोनों शोल्डर अटैच हो चुके हैं। अब दोनों साइड हमें स्लीव्स को सिलाई करके अटैच कर लेना है और ब्लाउज को फिटिंग कर लेना है। फिटिंग करना और स्लीव्स को अटैच करना मैंने बहुत सारी वीडियो में बताया है। तो ये देखिए हमारे ब्लाउज का फाइनल लुक। आई होप आपको सब समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you watching my video.